हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट थर्ड डिस्कस करने वाले हैं। यूनिट थर्ड के अंदर में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हम इसमें बात करेंगे कि इस यूनिट के अंदर में टोटल कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन रहे हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन क्वेश्चंस के बेसिस पे क्या आंसर हो सकते हैं, किस तरह से हम आंसर लिख सकते हैं, उसके बारे में हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। और एक तरह का ये सेलेक्टिव स्टडी होगा जिसके थ्रू हमें syllabus कवर करने में आसानी होगी और एक चैप्टर के अंदर में पर्टिकुलर क्या टॉपिक है, क्या क्वेश्चन है, क्या आंसर है, उसके बारे में हमें समझ में आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूनिट थर्ड की मैं बात करूं तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में कि राष्ट्रीय आंदोलन जन आधारित राजनीति किस प्रकार से बना, ठीक है। उसका फेज वन के बारे में हम बात करेंगे, किस तरह से मास फेज रहा, जन आधारित पूरा, मतलब इतने सारे लोग जुड़े उसके अंदर में, किस प्रकार से जुड़े, क्या कारण रहा, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट होने वाला है ये वाला। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस यूनिट का जो पहला चैप्टर आता है तो यहाँ पे पहला चैप्टर की हम बात करते हैं तो कहता है युद्ध अवधि के दौरान में राष्ट्रवादी राजनीति। अब युद्ध अवधि, कौन सी युद्ध अवधि की बात कर रहा है, तो यहाँ पे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात की जा रही है। जब यहाँ पे पहला प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो उस समय पे भारत के ऊपर में क्या इंपैक्ट पड़ा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का, ये इस चैप्टर के अंदर में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर आता है। क्वेश्चन इस प्रकार से आ जाता है कि भारत पर प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव क्या पड़ा, उसको बताइए। अब देखो यहाँ पे कई तरीके से भारत के प्रभाव को देखा जाता है, पर नॉर्मली अगर उन्नीस जो मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड का अगर हम भारत के ऊपर में प्रभाव देखें तो यहाँ पे भारत के ऊपर प्रभाव क्या पड़ता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी तो नहीं थी उस समय पे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे क्वीन का शासन था, ठीक है, क्वीन डायरेक्टली इंडिया को हैंडल कर रही थी। तो सेना की जो मदद पड़ी, सेना की जरूरत पड़ी, सेना की कमी पड़ी, तो भारत से सेना को लेके जाया गया। बहुत सारी जान माल की हानि होती है भारत से, ठीक है। भारत के जो आर्थिक रिसोर्स थे उसका उपयोग किया गया युद्ध के अंदर में ब्रिटेन के लिए, ठीक है। तो कई तरीके से आर्थिक तौर पर भारत को बहुत ज़्यादा मंदी का सामना करना पड़ा, ठीक है। लोगों को अपने खोने पड़े, अपने सैनिकों को खोने पड़े। भारत से बहुत बड़ी मात्रा में सैनिक ब्रिटेन को ब्रिटेन में लेके जाया गया, ठीक है। जो यहाँ से पेड़ थे, लक्कड़ थे, उसको नाव बनाने के लिए, जहाज बनाने के लिए ब्रिटेन लेके जाया जा लेकर जाया गया। तो मतलब संसाधन की निकासी हुई, धन की निकासी हुई, लोगों को लेकर गया गया, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर में इंपैक्ट पड़ता है और लोगों के ऊपर में टैक्स बढ़ा दिया जाता है, जिससे और ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। उस समय पे भू राजस्व लागू कर दिया जाता है, नमक कर लागू कर दिया जाता है और कई तरह के सुपर टैक्स को लागू किया जाता है भारतीय लोगों के ऊपर में, जिससे वो युद्ध की स्थिति से बच सके। ब्रिटेन ने इसको सोचकर वहां पे लागू किया कि ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्स हमारे पास आ सके, ज़्यादा से ज़्यादा इनकम हमारे पास आ सके। तो यहाँ पे क्वेश्चन इस चैप्टर के अंदर में यही बनता है कि भारत के ऊपर में प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव क्या पड़ा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे समझा सकते हो कि क्या इंपैक्ट रहा होगा, ठीक है। अगले चैप्टर के बारे में बात करूं मैं तो यहाँ पे चैप्टर नंबर टेन, जहाँ पे हम बात करते हैं गांधी का उदय, किस तरह से गांधी जी आए यहाँ पे इंडिया के अंदर में, किस तरह से यहाँ से स्टार्टिंग होता है। तो गांधी जी की अगर स्टार्टिंग की बात करें तो सबसे पहला आता है चंपारण आंदोलन से स्टार्ट होता है गांधी जी का, ठीक है, जहाँ से भारत के अंदर में नाम होता है गांधी जी करके कोई व्यक्ति है जिन्होंने कुछ किया है, ठीक है, और वो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं। वहाँ पे चंपारण आंदोलन से, चंपारण सत्याग्रह से यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। चंपारण सत्याग्रह का टाइम पीरियड क्या था, तो उन्नीस सौ सत्रह के अंदर में चंपारण सत्याग्रह होता है और वहीं से गांधी जी का उदय होता है।
और गांधी जी का उदय इसके अंदर में कुछ खास क्वेश्चंस है नहीं, पर आपको छोटे छोटे टॉपिक है, छोटे छोटे टॉपिक है, उसको आपको पढ़ना चाहिए। चंपारण सत्याग्रह हो गया, खेड़ा सत्याग्रह हो गया, अहमदाबाद सत्याग्रह हो गया, उसको आपको पढ़ने की जरूरत है, उसको आप जरूर पढ़िएगा, ठीक है। कुछ खास इसके अंदर में रहता नहीं है। यहाँ पे गांधी के उदय की बात की जाए तो गांधी ने एक सिर्फ मतलब मान लो चिंगारी फेंकी थी चंपारण सत्याग्रह के अंदर में कि किस तरह से मूवमेंट होता है, किस तरह से लोगों की पावर होती है, वो समझाने के लिए। और उसके बाद अपने आप ही खेड़ा सत्याग्रह हुआ, अहमदाबाद सत्याग्रह हुआ, किस तरह से लोगों के अपने आप ही जो जागरूकता थी वो फैली, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। अगले चैप्टर की बात करूं तो यहाँ पर आता है कि टर्निंग पॉइंट्स क्या रहे, हमारे जो आज़ादी मिली उसके टर्निंग पॉइंट्स किस प्रकार के रहे। तो टर्निंग पॉइंट की बात करोगे तो अंग्रेजों के द्वारा जो रॉयलेट एक्ट लाया गया, ठीक है, और जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, वो दोनों बड़े टर्निंग पॉइंट के तौर पे देखे जाते हैं। 1919 के अंदर में रॉलेट एक्ट लाया गया और उसके उपरांत अप्रैल 1919 के अंदर में ही जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, जिसके बाद पूरे भारत के अंदर में कई तरह के मूवमेंट्स स्टार्ट हो जाते हैं, लोगों के अंदर में गुस्सा आक्रोश आता है और वहाँ से टर्निंग पॉइंट बनता है अंग्रेजों के लिए, भारतीयों के लिए, ठीक है। तो वो आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बन जाता है इस चैप्टर के अंदर में से, तो आप यहाँ पे इनको पढ़ सकते हो। दो टॉपिक रहते हैं। अगले चैप्टर की ओर बढ़े तो हमारा अगला चैप्टर आता है खिलाफत और असहयोग आंदोलन। देखो यहाँ पे दो टॉपिक है, खिलाफत आंदोलन क्या है और असहयोग आंदोलन क्या है। खिलाफत, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, दो चीजें हो गई। दोनों का मतलब ऑलमोस्ट सेम बनता है, पर दोनों का अलग अलग टाइम फ्रेम के अंदर में यूज किया गया, ठीक है, और अलग अलग कारणों से यूज किया गया। अगर आप बात करते हो खिलाफत आंदोलन का तो वो 1911 से लेकर 1913 के बीच में चलता है, ठीक है। इसका जो कारण देखोगे तो जो खलीफा होते थे, जो खलीफा जो मुसलमानों के अंदर में, ये जो इस, इस्लाम धर्म के अंदर में सबसे बड़े गुरु के तौर पर खलीफा को देखा जाता है, धर्म गुरु धर्म रक्षक के तौर पर, उनके सहानुभूति के लिए खिलाफत आंदोलन का स्टार्ट होता है, जो भारत के अंदर में भी उग्र रहता है और भारत के अंदर में भी उसको बढ़ाया जाता है। इसका रीज़न रहता है ये कि जो खलीफाओं की पावर थी अंग्रेजों ने एक तरह से छीन ली थी, ठीक है, उनको ख़त्म कर दिया था खलीफाओं की पावर को, ठीक है, और उससे सहानुभूति दिखाते हुए कि खलीफाओं की पावर को वापस दी जाए, खलीफा को छोड़ा जाए, ठीक है, उससे सहानुभूति दिखाते हुए भारत के जो मुस्लिम थे उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया और खिलाफत आंदोलन की शुरुआत करती है। असहयोग आंदोलन की बात की जाए तो 1919 के अंदर में असहयोग आंदोलन होता है, ठीक है। इसका मेनली जो देखोगे रॉलेट एक्ट के बाद पूरा ये निकल कर आता है असहयोग आंदोलन, ठीक है। रॉलेट एक्ट के बाद यहाँ पे असहयोग आंदोलन चलना शुरू होता है, ठीक है, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, जिसमें ये कहा जाता है कि हम गवर्नमेंट को कोऑपरेट नहीं करेंगे, किसी भी चीज़ के लिए हम यहाँ पे नहीं जिम्मेदार होंगे, तो यहाँ पे इस तरीके से नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट स्टार्ट किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला हम अगर यहाँ पे चैप्टर देखते हैं तो चैप्टर नंबर थर्टीन, जहाँ पे हम बात करते हैं क्रांतिकारी प्रवृत्तियों के बारे में। कौन कौन सी प्रवृत्ति रही जो क्रांतिकारी प्रवृत्ति के तौर पर रही, तो क्रांतिकारी आंदोलन का विकास किस प्रकार से हुआ, एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बनकर आता है, ठीक है, किस तरह से उदय हुआ, किस तरह से विकास हुआ। तो विकास होने का चीज़ें क्या रहती हैं कि धीरे धीरे जो भी मूवमेंट्स हो रहे थे, जो भी अंग्रेजों द्वारा कदम उठाए जा रहे थे, कोई टैक्स लाया जा रहा है या फिर कोई नए लॉ पास किया जा रहा है, तो उसके कारण से धीरे धीरे लोगों के अंदर में उनके खिलाफ गुस्सा आता जा रहा था, आक्रोश आता जा रहा था, और वो क्रांतिकारी प्रवृत्तियों के अंदर में परिवर्तन करते हैं, वो क्रांतिकारी आंदोलन का शुरुआत वहां पे होता है।
यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन ये रहता है इस वाले चैप्टर के अंदर में कि 1920 से लेकर, ठीक है, 1930 के दशक में क्रांतिकारी विचारधारा किस प्रकार से बढ़ी आगे, उसके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है। तो नॉर्मली देखो आर्थिक मंदी का दौर चल रहा था पूरा टाइम पीरियड के अंदर में, ठीक है, साम्यवादी की ओर झुकाव लोगों का ज़्यादा जा रहा था। साइमन कमीशन बॉम्बे उस समय पहुंच चुका था। साइमन कमीशन के द्वारा जो रूल रेगुलेशन लागू किए गए थे उन सब का इंपैक्ट रहता है लोगों के ऊपर में, और वहाँ पर वो उस दशक के अंदर में क्रांतिकारी जो मूवमेंट्स होती हैं, जो प्रवृत्तियाँ होती हैं, वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है, ट्रेंड्स बहुत ज़्यादा तेज़ी से चेंजेस होते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप बता सकते हो। अगले चैप्टर की बात करूँ मैं तो चैप्टर नंबर 14, जहाँ पे हम बात करते हैं परिषदों के भीतर और बाहरी प्रतिरोध। जो भी परिषद थे उसके भीतर और बाहर किस तरह से प्रतिरोध हो रहा था। तो इसके अंदर में नॉर्मल एक क्वेश्चन बनकर आता है कि स्वराज पार्टी की पृष्ठभूमि क्या थी। एक स्वराज पार्टी की स्थापना की गई तो स्वराज पार्टी की पृष्ठभूमि किस प्रकार से रही। तो यहाँ पे जरूरत क्या पड़ता है, तो कांग्रेस उस समय था, मौजूद था कांग्रेस। चलो एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो मैं आप सभी स्टूडेंट के लिए देता हूँ, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा की गई थी, आप कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितने लोगों को पता है। आपके बुक में भी इसका आंसर दिया हुआ है। चलिए देखते हैं कितने लोग आंसर करते हैं। मज़ा आता है कई बार आप आंसर करते हो, समझ में आता है कि हाँ ये चीज़ का नॉलेज है आपको। तो इस चैप्टर के अंदर में नॉर्मली एक क्वेश्चन बनकर बनकर आता है कि स्वराज पार्टी की पृष्ठभूमि को समझाइए। अब देखो कांग्रेस पार्टी की स्थापना हो चुकी थी, कांग्रेस पार्टी वर्क कर रही थी लोगों के लिए, पर लोगों के मन में अभी भी एक चीज़ ये थी कि कांग्रेस पार्टी क्या है, अंग्रेजों के द्वारा निर्माण की गई पार्टी है, ठीक है, अंग्रेजों ने इसको बनाया है, अपने स्वार्थ के लिए बनाया है, तो हमारे हित के लिए वो काम नहीं कर सकती। जिसके बाद यहाँ पे स्वराज पार्टी को इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है, कि लोगों के लिए काम करेगी, लोगों की पार्टी रहेगी, लोगों की आवाज़ को आगे तक पहुंचाएगी, जो कांग्रेस है वो नहीं पहुंचा पा रही है, ये माना जा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे स्वराज पार्टी की आपको पृष्ठभूमि को बताना है कि किस प्रकार से यहाँ पे इसका उदय हुआ। इस पूरे यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो इस पूरे यूनिट के अंदर में ऑलमोस्ट जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चंस के टॉपिक हैं, कुछ खास रहते नहीं है, आपको नॉर्मली पढ़ना है टिप्पणी बेस का। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका रहने का रहेगा चैप्टर नंबर ट्वेल्व, खिलाफत और असहयोग आंदोलन का, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। बाकी चीज़ें नॉर्मल है, टिप्पणी बेसिस है, आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। एंड कुछ चीज़ें मैं ऐड करना चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप The E Nub पर पढ़ रहे हो, अच्छे वैल्यूबल वीडियोस मिल रही हैं आपको, अगर लगता है कि वीडियो वैल्यूबल है, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, हमारे चैनल को ज्वाइन करें, जिससे आपको बेनिफिट आगे भी मिलती रहे। और एंड फ्रेंड, अगर आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो MA History के अंदर में, तो और भी बहुत सारी वीडियोस हैं The E Nub के ऊपर में, उसको जाइए, उसको एक्सप्लोर कीजिए, आपको बहुत सारी लर्निंग सीखने के लिए मिलेगी वहाँ पर। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.